बच्चों, आपने अम्ल और क्षार के बारे में मतलब acid और base के बारे में पिछली कक्षाओं में, छोटी कक्षाओं में काफ़ी पढ़ा है। आज हम कुछ प्रमुख अंतर, difference अम्ल और क्षार में, मतलब acid और base में जानने का प्रयास करते हैं। बच्चों, अम्ल जो होता है वो जल में घुलकर हाइड्रोनियम आयन देते हैं। यहाँ देखिए एच थ्री ओ प्लस लिखा है मैंने, तो अम्ल जल में घुलकर हाइड्रोनियम आयन देते हैं। अब यहाँ आप कुछ कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि नॉर्मली जो है जल की उपस्थिति में हाइड्रोजन आयन उत्पन्न होते हैं और यहाँ मैंने लिखा है हाइड्रोनियम आयन, तो ऐसा कह सकते हैं, परंतु जो हाइड्रोजन आयन है वो स्वतंत्र रूप से नहीं रह सकते बच्चों, लेकिन ये जल के अणुओं के साथ रह सकते हैं। तो इस तरह से इनको हम हाइड्रोनियम आयन के रूप में व्यक्त करते हैं, इस तरह से बताते हैं। तो हम कह सकते हैं कि अम्ल जो है वो जल में घुलकर हाइड्रोनियम आयन देते हैं और जो क्षारक होते हैं वो जल में घुलकर हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं। देखिए यहाँ मैंने ओ एच माइनस लिखा है, तो क्षारक हमेशा जल में घुलकर क्या करते हैं, हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं। तो ये बहुत प्रमुख अंतर है कि अम्ल जब जल में घुलता है तो वो हाइड्रोनियम आयन देता है और क्षारक जल में घुलकर हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं। दूसरा बच्चों, आपने जो बहुत महत्वपूर्ण अंतर सीखा होगा पिछली कक्षाओं में कि अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं, जबकि आपने देखा होगा कि जो क्षार है वो लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं। इसको मैंने एक, अपने चैनल पर एक प्रयोग के माध्यम से भी बताया हुआ है। तो अम्ल नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं, जबकि क्षार लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं। तीसरा बच्चों जो महत्वपूर्ण अंतर है कि जो अम्ल है तो अम्ल का जो स्वाद होता है वो खट्टा होता है, सोर होता है टेस्ट में। अम्ल क्या होते हैं, स्वाद में खट्टे होते हैं, जबकि जो क्षार है उनका स्वाद कड़वा होता है, बीटर होता है। तो टेस्ट की दृष्टि से भी आप बता सकते हैं कि अम्ल का स्वाद खट्टा होता है। जैसे नींबू में सिट्रिक अम्ल होता है तो नींबू क्या होता है, खट्टा होता है, जबकि क्षार का जो स्वाद है वो कैसा होता है, आ, कड़वा होता है, बिटर होता है टेस्ट में। तो एक्चुअली क्या है कि आपने देखा होगा कास्टिक सोडा है या चूना है या वॉशिंग सोडा है, ये बीटर होते हैं टेस्ट में, मतलब इनको कह सकते हैं कि इनका स्वाद कड़वा होता है। और अम्ल जो है वो स्वाद में कैसे होते हैं, खट्टे होते हैं। फिर एक बहुत महत्वपूर्ण अभिक्रिया हम जानते हैं, उदासीनीकरण की क्रिया, जिसमें अम्ल और क्षार मिलकर लवण और पानी बनाते हैं। तो अम्ल क्षारकों से क्रिया करके लवण तथा पानी बनाते हैं और इसी को आप यहाँ से उल्टा कर कर थोड़ा सा आगे पीछे कर दीजिएगा तो क्षार अम्लों से क्रिया करके लवण तथा पानी बनाते हैं और ये क्रिया क्या कहलाती है? उदासीनीकरण की क्रिया कहलाती है। हमें ये भी पता है कि शुद्ध जल का जो पीएच है वो सात है और सात से कम जिनका पीएच होता है तो वो हम कहते हैं कि वो अम्ल है और सात से ज़्यादा पीएच मान वाले कहलाते हैं क्षार। तो ये भी एक आप अंतर के रूप में बता सकते हैं, लेकिन बड़े अनुमान के तौर पर हम ये चार अंतर दे सकते हैं। और बच्चों, जो हमारे महत्वपूर्ण रूप से जो अम्ल हैं, जिनको हम प्रबल अम्ल बोलते हैं, वे कौन-कौन से हैं? तो बच्चों आप देखिएगा कि जो स्ट्रांग एसिड्स होते हैं वो मिनरल एसिड्स होते हैं। स्ट्रांग एसिड्स कौन से होते हैं? मिनरल एसिड्स, जो अर्थ के मिनरल्स से बनते हैं उनको हम बोलते हैं स्ट्रांग एसिड्स। और वो मुख्य रूप से जो मिनरल एसिड्स हैं उनमें एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, H two S O four sulphuric अम्ल और H N O three nitric अम्ल, ये प्रबल अम्ल है। एक मिनरल Acid ऐसा भी है कार्बोनिक अम्ल, जो दुर्बल अम्ल है, तो उसकी चर्चा हम यहाँ नहीं कर रहे हैं। तो ये प्रबल अम्ल है, एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल एच टू एस ओ फोर और नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री, आप इनको प्रबल अम्लों के रूप में लिख सकते हैं। जबकि बच्चों जो नेचुरल एसिड्स होते हैं, है ना, प्रबल अम्ल के बारे में हमने कहा है मिनरल एसिड्स हैं, इसमें से आप अब जब दुर्बल अम्ल की बात करेंगे तो ये थोड़े से नेचुरल एसिड्स जो होते हैं वो हम कहते हैं उनको दुर्बल अम्ल। जैसे आ, सिरके में एसिटिक Acid होता है तो ये एसिटिक Acid दुर्बल अम्ल है। संतरे और नींबू में क्या होता है? सिट्रिक Acid होता है, सिट्रिक अम्ल होता है, तो ये आपका प्राकृतिक अम्ल है, ये भी दुर्बल अम्ल है। इमली में टार्टरिक अम्ल होता है, ये भी दुर्बल अम्ल है। और अगर खट्टा दूध हो और दही हो तो उसमें लैक्टिक अम्ल होता है। और अगर चींटी या नेटल का डंक हमें लगे तो उसमें मेथेनॉइक अम्ल होता है। तो इस तरह से ये अम्ल हमारे हुए दुर्बल अम्ल, जो हमारे कौन से अम्ल है? प्राकृतिक अम्ल है। इसी तरह से अगर हम क्षारक में बात करें तो प्रबल क्षार हैं आपका sodium hydroxide, NaOH, potassium hydroxide, KOH, तो ये प्रबल क्षार होंगे।
क्षारक और क्षार में आप शब्दों में ज़्यादा फर्क मत समझिएगा। एक्चुअली जो जल में घुलनशील क्षारक होते हैं उन्हीं को हम क्षार कहते हैं। तो ये लिख ही रहा है कि क्षारक जल में घुलकर हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं, तो वो शब्दों का फर्क है। जो जल में घुलनशील क्षारक है उसे क्षार कहते हैं। तो ये प्रबल क्षार है NaOH और KOH। और अगर दुर्बल क्षार में हम जाएंगे तो काफ़ी सारे हैं, खास खास अगर हम देखें तो N H four O H ammonium hydroxide और calcium hydroxide C A O H twice, इसमें आप मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी ले सकते हैं M G O H twice. तो इस तरह से ये कुछ प्रबल दुर्बल अम्ल, प्रबल और दुर्बल क्षार हैं और हम अम्ल और क्षार में अंतर कर सकते हैं। धन्यवाद।